नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सभी का स्वागत करता हूं RS entertainment की बेहद इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2018 में खेलने वाले उन 10 बड़े प्लेयर्स की जो 10 टॉप के डिस्ट्रक्टिव प्लेयर्स हैं IPL 2018 में खेलने वाले हैं। दोस्तों प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि उससे पहले आप अगर स्किप करते हैं तो आपको बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा। दोस्तों इस लिस्ट को शुरू करने से पहले ही मैं आपको बताऊं, बहुत से बड़े दिग्गजों का नाम इन TOP 10 की लिस्ट में नहीं आया है, जिनका नाम सुनकर आपको भी आश्चर्य जरूर होगा। दोस्तों ये लिस्ट बनाई गई है फिलहाल के फॉर्म के कारण, क्या फॉर्म चल रहा है, क्या एज है प्लेयर्स की और किस प्रकार से इस समय खेल रहे हैं। तो नंबर 10 पर नाम आता है क्रिस गेल का और ये IPL 2018 में किंग्स 11 पंजाब की ओर से खेलने वाले हैं। हालांकि उन्हें यहां पर मौका मिलना बेहद मुश्किल है। तो वहीं नंबर 9 पर नाम आता है कोलकाता नाइट राइडर्स की ओर से खेलने वाले आंद्रे रसल का। जी हां दोस्तों, नंबर 9 पर नाम आता है आंद्रे रसल का। नंबर 8 पर ग्लेन मैक्सवेल का, जो IPL 2018 में गौतम गंभीर की टीम यानी दिल्ली डेयरडेविल्स से खेलने वाले हैं और दिल्ली डेयरडेविल्स का पूरा मिडिल ऑर्डर ग्लेन मैक्सवेल पर निर्भर करता है। तो वहीं नंबर 7 पर नाम आता है एरन फिंच का, जो किंग्स 11 पंजाब की ओर से IPL 2018 में खेलने वाले हैं। ओपनिंग के रूप में शानदार प्लेयर है किंग्स 11 पंजाब के पास। लिस्ट को आगे बढ़ाया जाए तो नंबर 6 पर नाम आता है इंडियन बैट्समैन रोहित शर्मा का। दोस्तों रोहित शर्मा का फॉर्म T20 के हिसाब से शानदार चल रहा है और लगातार डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन बनते जा रहे हैं, जो IPL 2018 में मुंबई इंडियंस की कप्तानी करने वाले हैं, मुंबई इंडियंस के ओपनर के रूप में खेलने वाले हैं। तो वहीं नंबर 5 से बात करें, जो टॉप 5 प्लेयर्स की लिस्ट है, यहाँ पर पांचवें नंबर पर नाम आता है विराट कोहली का, जो कि किसी भी टीम के बॉलिंग डिपार्टमेंट के तहस नहस कर सकते हैं, धज्जियां उड़ा सकते हैं। और IPL 2018 में ये खेलने वाले हैं RCB की ओर से, RCB की कप्तानी करने वाले हैं। तो वहीं नंबर 4 पर नाम आता है ब्रेंडन मैकुलम का। IPL 2018 में Brendon McCullum Royal Challengers Bangalore की ओर से खेलने वाले हैं और IPL के इतिहास में यानी IPL 2008 से लेकर IPL 2018 तक में मोस्ट डिस्ट्रक्टिव प्लेयर्स की लिस्ट में ये हमेशा काबिज रहे हैं, हमेशा अपना नाम बनाए रखा है। तो वहीं अब टॉप 3 की बात करें, जो मोस्ट अवेटिंग प्लेयर्स हैं वो हैं एवी डिविलियर्स। एवी डिविलियर्स का नाम आता है यहाँ पर तीसरे नंबर पर मोस्ट डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन के बारे में, और ये IPL 2018 में RCB की ओर से खेलने वाले हैं। तो वहीं नंबर 2 पर नाम आता है डेविड वार्नर का। यानी आप अब तक समझ गए होंगे कि पहले नंबर पर किसका नाम है। IPL 2018 में डेविड वार्नर सनराइजर्स हैदराबाद की ओर से खेलने वाले हैं। IPL 2018 में SRH की कप्तानी करने वाले हैं डेविड वार्नर। तो वहीं नंबर 1 पर नाम आता है क्रिस लिन का। जी हाँ दोस्तों, आपने अनुमान जरूर लगा लिया होगा कि IPL 2018 में मोस्ट डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन कौन सा रहने वाला है। हमेशा ही इनका रिकॉर्ड अच्छा रहा है, हालांकि इन्हें खेलने के मौके जरूर कम मिले हैं, लेकिन जब भी इन्हें मौका मिला है शानदार तरीके से अपनी इनिंग बिल्ड की है और एक T20 के पावर पैक के रूप में सामने आए हैं और कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए अच्छी पारियां खेली हैं। इनके साथ चोटिल होने की प्रॉब्लम जरूर रहती है, लेकिन हम सभी मिलकर उम्मीद करते हैं कि क्रिस लिन IPL 2018 के सभी मैचेस खेलें कोलकाता नाइट राइडर्स की ओर से,
ताकि हम सभी IPL fans का मनोरंजन बना रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, जहां पे हमने बात करी है IPL 2018 के मोस्ट डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन के बारे में। दोस्तों आपकी क्या ओपिनियन है, आपके हिसाब से लिस्ट कैसी रहने वाली है, कमेंट बॉक्स में अपनी ओपिनियन हमें जरूर दें और आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है इस बारे में भी जिक्र जरूर करें।